नमस्कार दोस्तों, मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, इस समय देश के लगभग दो दर्जन राज्य भीषण कोहरे, ठंड, शीतलहर, बर्फबारी और कहीं पर बारिश से जूझ रहे हैं। जी हाँ साथियों, अगले चार पाँच दिनों में मौसम का हाल क्या रहने वाला है, कहाँ पर और भी अत्यधिक बारिश, मावठ, शीतलहर, कोहरा पड़ने वाला है, मौसम विभाग के द्वारा अभी अभी सोलह राज्यों की नई लिस्ट जारी कर दी है। इस समय उत्तर भारत में सर्दी का बेहद ही खतरनाक सितम जारी है। वहीं इसको देखते हुए आईएमडी ने ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। कश्मीर में दोस्तों इस समय भयंकर बर्फबारी हो रही है। उत्तर भारत में शीतलहर का कहर जारी है और सुबह से ही उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड महसूस की जा रही है। मौसम विभाग ने राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली और मध्य प्रदेश सहित कई राज्यों में ठंड के और भी बढ़ने की संभावना जताई है। इससे पहले देश के कई राज्यों में पिछले 24 घंटों में न्यूनतम तापमान सामान्य से भी नीचे दर्ज किया गया था। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर भारत में आकाश वैसे तो साफ रहेगा, सुबह शीतलहर चलेगी और बहुत घना कोहरा होगा, इसलिए विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। आगामी सोमवार को ठिठुरन रहेगी, इसके बाद मंगलवार से ठंड में थोड़ी राहत मिलने की संभावना है। घना कोहरा होने के कारण सुबह साढ़े पाँच बजे पालम एयरपोर्ट के पास दृश्यता महज 25 मीटर व सफदरगंज के पास दृश्यता 200 मीटर थी। पहाड़ी राज्य जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड व हिमाचल प्रदेश के कुछ क्षेत्रों और राजस्थान में चूरू समेत उत्तर भारत में कई जगहों पर पारा शून्य से भी नीचे चला गया है। एक प्रभावी पश्चिमी विक्षोभ के असर से उत्तर भारत के पहाड़ों पर दोस्तों पिछले 24 घंटों में भयंकर बर्फबारी के आसार हैं। जम्मू कश्मीर में भी शीतलहर जारी है और यहां पर न्यूनतम तापमान में थोड़ा सुधार हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार उत्तराखंड का मौसम करवट बदलेगा। उच्च हिमालय क्षेत्रों में कहीं कहीं वर्षा एवं हल्की बर्फबारी होने की संभावना है। पहाड़ों पर लगातार बर्फबारी हो रही है और बर्फबारी का असर मैदानी इलाकों में भी देखा जा सकता है। मैदानी इलाकों के प्रमुख राज्य बिहार, झारखंड ठंड की सफ़ेद चादर में लिपट गए हैं। बिहार में ठंड ने चौंसठ सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ये ठंड अब जानलेवा साबित होती नजर आ रही है। एक नए पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के चलते ठंडी हवाओं का असर बढ़ने लगा है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार आने वाले तीन चार दिनों में ठंड का असर और भी बढ़ेगा। बिहार के उन्नीस जिलों में कोल्ड डे की चेतावनी जारी की गई है। कई जिलों का तापमान आठ डिग्री तक पहुंच गया है। स्कूल जाने को दोस्तों बच्चे मजबूर हैं, लेकिन कई राज्यों में स्कूलों की जो छुट्टियां हैं वो भी बढ़ा दी हैं। इसी के साथ में आपको बताते चलें, छत्तीसगढ़ के 10 जिलों में शीतलहर की भयंकर चेतावनी जारी की है और अगले 48 घंटों में इसका असर देखने को मिलेगा। राजधानी के लालपुर स्थित भारत मौसम विज्ञान विभाग ने अपनी चेतावनी में कहा है कि छत्तीसगढ़ के तीन संभागों में शीतलहर का असर दिखाई दे सकता है।
जारी सूचना के अनुसार प्रदेश के कोरिया, बलरामपुर, सरगुजा, सूरजपुर, जशपुर, कवर्धा, पेंडारोंड और दुर्ग व उससे लगे जिलों में एक दो पॉकेट में शीतलहर की संभावना जताई गई है। उत्तर प्रदेश इस समय भीषण कोहरे और शीतलहर से जूझ रहा है। यूपी के कासगंज में घने कोहरे ने चार लोगों की जान ले ली है। यहां घने कोहरे के कारण देर शाम एक कार पेड़ से जा टकराई। हादसे में कार सवार चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है। वहीं दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। साथ ही बता दें कि अगर आप भी गाड़ी ड्राइव कर रहे हो और इस समय साथियों भयंकर भीषण कोहरा पड़ रहा है कई राज्यों में, तो आप सेफ्टी से गाड़ी चलाओ। और साथियों बता दें कि राजस्थान में तो पाला भी पड़ रहा है चूरू में, और यहाँ पर कोहरे का कहर जारी है। सरसों व जो चने की फसलें हैं उनको दोस्तों पाँच से दस फीसदी नुकसान राजस्थान में हो रहा है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी, इसलिए अभी ही चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक मौसम की लेटेस्ट अपडेट जा सके तथा आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताकर जाएं, ताकि आपके ग्राम क्षेत्र ढाणी या आपके राज्य जिले का मौसम की अपडेट भी हम आपको सही समय पर दे सकें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।